हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? बढ़िया, चलिए वेरी नाइस। ओके, कल के लेक्चर में कोई प्रॉब्लम? अगर प्रॉब्लम हो तो आप FACEBOOK PAGE पे मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट आता है तो ओके। मेरे FACEBOOK PAGE का नाम भी है English by milan Singh. Okay, तो बेटा जो डायरेक्ट आज का लेक्चर देख रहे हैं वो पहले अपनी सारी वीडियोस देख लेना, then आज का लेक्चर देखना, अदरवाइज़ कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो बेटा हम क्या पढ़ रहे थे? हम लोग टेंस कर रहे थे, ठीक है। और टेंस में भी हम क्या पढ़ रहे थे? Present indefinite tense, present indefinite tense कर रहे थे, ठीक है, यही पढ़ रहे थे। ओके, तो मैं आपको कॉन्सेप्ट्स बता रही थी कि कब कब हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस करना है। उसमें हम स्टेटिव वर्ब्स कर रहे थे। ओके, तो हमने दो स्टेटिव वर्ब्स कर ली थी, एक हमने हैव कर लिया था और एक कर ली थी कौन सी, लव कर ली थी, ठीक है। नेक्स्ट लिखिए बेटा फील, नेक्स्ट वर्ब लिखिए फील, नेक्स्ट वर्ब लिखिए फील। अब फील जो वर्ब है आपकी वो आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एक तो इसका मीनिंग आपके पास क्या होता है, महसूस करना, ठीक है, महसूस करना। और एक किसके सेंस में आप यूज़ कर सकते हैं इसको, कि खाने की सेंस में, किसकी, खाना, that is eating, eating. Okay, तो बेटा जब आप इसकी सेंस निकाल रहे होंगे, महसूस करना कि मैं, मतलब हम कहते हैं कि आज मैं अच्छा महसूस नहीं कर रही, ठीक है, या फिर मतलब मैं थोड़ा सा सिक फील कर रही हूँ, ऐसे बोलते हैं ना। तो जब भी हम बात करेंगे महसूस करने की, तो आप इसके साथ कॉन्टीन्यूस फॉर्म यूज़ कर सकते हैं। जब भी हम ये कहते हैं कि आज मैं अच्छा महसूस नहीं कर रही, आज मैं थोड़ा सा वीक महसूस कर रही हूँ, डल महसूस कर रही हूँ, ऐसे बोलते हैं ना। तो जब भी हम बात करेंगे महसूस करने की, तो हम क्या यूज़ कर सकते हैं, कॉन्टीन्यूस प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं, आईएनजी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब भी हम बात करेंगे ईटिंग की, ठीक है, जैसे कि मैं बोलूँ फील लाइक, इसका मतलब होता है बेटा मन करना, कि मेरा मन कर रहा है, ठीक है, कि मेरा मन कर रहा है मैं ये चीज़ खाऊं, मेरा मन कर रहा है कि मैं ये चीज़ करूं, ठीक है। तो जब हम इस तरीके से बात करते हैं तो फील के साथ याद रखना बेटा हमेशा ही लाइक आएगा इसके साथ, ठीक है, फील लाइक he होगा हमेशा ही, जब भी हम किसकी बात करेंगे, मन करने की, कि हमारा मन कर रहा है। और बेटा मन अपने आप करता है, that means कि ये एक नेचुरल प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है? नेचुरल प्रोसेस है, ठीक है, एक नेचुरल प्रोसेस है। लेकिन महसूस हम कब करते हैं, सिर्फ महसूस हम सिर्फ कब करते हैं, अगर हमें अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है, तो तब महसूस करते हैं, या हमें अच्छा लग रहा है तब भी हम कहते हैं कि हमें बहुत अच्छा लग रहा है। ओके, तो जस्ट फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बोलूं कि I am I am feeling sick today. आज मैं कैसा फील कर रही हूँ, अपने आप को बीमार महसूस कर रही हूँ, सिक फील कर रही हूँ, है ना। तो हाँ, ये क्वेश्चन जो है, ये जो स्टेटमेंट है, ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि हम महसूस करने की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि I am feeling like, I am feeling like, बेटा नोट साथ साथ करते रहना आप, मैं हट जाती हूँ, नोट साथ साथ करते रहना, ठीक है। तो फॉर कंप्लीट करूँ सेंटेंस को, I am feeling like eating something, I am feeling like eating something. तो अब हमने बोला कि अब मैं क्या कह रही हूँ कि भाई मेरा मन कर रहा है कि मैं कुछ खाऊं, मेरा मन कर रहा है कि मैं कुछ खाऊं, तो एम फीलिंग नहीं होगा बेटा, यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, फील करना पड़ेगा। I feel like eating something, I feel like eating something. Clear है सभी को? ठीक है, नोट डाउन कीजिए और स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, then आगे बात करते हैं। क्लियर बेटा सभी को? ठीक है, ये सिर्फ मैंने बेटा आपको एग्जाम्पल दिया है कि जैसे खाने का मन कर जाता है, कुछ काम करने का भी मन कर सकता है हमारा, है ना। तो किसी भी चीज़ का अगर मन करता है तब हम इसके साथ में आईएनजी फॉर्म यूज़ नहीं करते। कोई डाउट यहाँ तक? फील वर्ब आपकी इतनी ही है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर हम महसूस करने की बात कर रहे हैं तो आईएनजी लिख सकते हैं, क्योंकि वो एक शॉर्ट पीरियड के लिए होगा। जैसे ही हम अच्छा महसूस करेंगे तो हम क्या बोल देंगे कि अब मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ, है ना, कि I am feeling well now, ऐसे बोल देंगे ना। जब हम सही ठीक हो जाएंगे, हम बीमार महसूस नहीं करेंगे, तो हम क्या बोल देते हैं, I am feeling well now. Clear है सभी को? ठीक है, तो महसूस करने की सेंस को हम आईएनजी में बोल सकते हैं क्योंकि वो शॉर्ट पीरियड के लिए होता है। क्लियर? कोई डाउट भाई इसके अंदर? और हमेशा याद रखना, मन करने की अगर हम बात करेंगे तो वो कभी भी कॉन्टिन्यूस में नहीं आ सकता और उसके साथ फिक्स प्रेपोजिशन आपकी क्या होगी, लाइक होगी। कोई डाउट यहाँ तक? क्लियर है? ठीक है, रब कर देती हूँ मैं इसको। चलिए, इसके बाद बेटा हम बात करते हैं नेक्स्ट वर्ब की। लेकिन नेक्स्ट वर्ब पे जाने से पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट छोटा सा क्लियर कर देती हूँ, और वो कॉन्सेप्ट क्या है बेटा, लिखिए, that is permanent process, permanent process and continuous process, permanent process and continuous process.
ठीक है, permanent process and continuous process. अब परमानेंट प्रोसेस हम किसे बोलते हैं? परमानेंट प्रोसेस वो प्रोसेस होती है जो हमेशा चलती रहेगी, है ना, हमेशा ही चलती रहेगी, लगातार चलती रहेगी। ओके, तो वो कैसी प्रोसेस हो जाती है बेटा? Permanent process. और कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस कौन सी होगी? कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस बोलेंगे या आप बोलेंगे टेम्परेरी प्रोसेस कौन सी होगी आपकी, कि जो एक समय के बाद रुक जाएगी, एक समय के बाद रुक जाएगी, वो कौन सी प्रोसेस होती है? कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस होती है, या आप इसी को बोल सकते हैं टेम्परेरी प्रोसेस होती है। ठीक है, तो बेटा परमानेंट प्रोसेस की अगर हम बात करें तो ये हमेशा ही, ऑलवेज, हमेशा ही चलती रहेगी, हमेशा ही चलती रहेगी। लेकिन कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है जो वो एक टाइम के बाद रुक जाएगी, क्योंकि मैंने आपको पहले भी सिखाया है कि जब भी हम बात करते हैं किसी एक्शन की, कोई काम हो रहा है तो वो एक टाइम पे जाके तो रुकेगा ना बेटा, रुकेगा ना, बिल्कुल। तो अब देखिए परमानेंट प्रोसेस हम किसको बोलेंगे? परमानेंट प्रोसेस बेटा हम उसको बोलेंगे जिसमें किसका हाथ होता है? गॉड का हाथ होता है, भगवान का हाथ होता है। ठीक है, तो उसे हम कैसी प्रोसेस बोल देते हैं? Permanent process. और जिस प्रोसेस में भगवान का हाथ है तो वो तो परमानेंट चलती ही रहेगी, है ना। ठीक है ना, समझ में आया सभी को? ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि जो हमारी 5 सेंसेस हैं, 5 सेंसेस हैं, जैसे हमने अभी फील पढ़ी थी, है ना, 5 सेंसेस हैं, जो हमारी 5 सेंसेस हैं वो कैसी प्रोसेस हैं बेटा? परमानेंट प्रोसेस हैं, है ना, परमानेंट प्रोसेस है। जैसे कि अगर मैं बोलूँ देखना, सी, तो सी एक परमानेंट प्रोसेस है भाई। ये एक अलग चीज़ है कि कोई ब्लाइंड हो, वो एक अलग मैटर है, लेकिन ये तो एक नेचुरल प्रोसेस है, एक परमानेंट प्रोसेस है हमारी कि हम देख सकते हैं, है ना, देखते रहते हैं, तो ये एक परमानेंट प्रोसेस है। तो जो जितनी भी हमारी 5 सेंसेस हैं वो किस में काउंट होती हैं बेटा? परमानेंट प्रोसेस के अंदर काउंट होती हैं। ठीक है, लेकिन जो टेम्परेरी प्रोसेस होती हैं वो एक टाइम पर जाके रुक जाएंगी, और एक टाइम पर जाके रुक जाएंगी तो हम उनको किस प्रोसेस में लिख सकते हैं? कॉन्टिन्यूस में। तो अब ध्यान दे बेटा, मैं यहाँ बताना क्या चाह रही हूँ आपको कि जो परमानेंट प्रोसेस हैं बेटा वो कॉन्टिन्यूस में नहीं लिखी जाती। That means कि आईएनजी फॉर्म में ये प्रोसेसेस नहीं लिखी जाती। ठीक है, समझ में आया सभी को? ये हमेशा चलती रहेंगी, परमानेंट प्रोसेस ऑनगोइंग प्रोसेस है, ये भी ऑनगोइंग प्रोसेस है और ये भी ऑनगोइंग प्रोसेस है, that means चलने वाली। लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है बेटा कि ये तो लगातार हमेशा चलती रहेगी, लेकिन ये एक टाइम के बाद जाके रुक जाएगी, स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। ये मेन डिफरेंस है इनके बीच में। क्लियर हुआ सभी को? एग्जाम्पल अब मैं आगे वर्ब्स कराऊंगी तो आपको क्लियर हो जाएंगी कि किस तरीके से हम परमानेंट प्रोसेस को तरीके से देखेंगे उसे या फिर कॉन्टिन्यूस प्रोसेस से देखेंगे। कोई डाउट बेटा यहाँ तक क्लियर है सभी को? Very nice. चलिए तो अब नेक्स्ट वर्ब लिखिए, आपकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका और नोट डाउन कर लेना। चलिए नेक्स्ट वर्ब लिखिए बेटा, आपकी वर्ब है स्मेल। नेक्स्ट वर्ब लिखिए स्मेल। नेक्स्ट वर्ब लिखिए स्मेल। क्लियर? ठीक है। तो अब देखिए मैं आपके पास सेंटेंस, सबको पता है स्मेल का मतलब। सेंटेंस देखिए मैं क्या लिखने जा रही हूँ। अगर मैं बोलूँ कि this food smells bad, this food smells bad. अब हिंदी जुगाड़ लगाओगे इसमें तो निकल ही जाएगा कि ये फूड जो है वो गंदा स्मेल करता है, हमें सही भी लगता है, ठीक है, लेकिन हमें हिंदी की तरह हमें इंग्लिश में यूज़ नहीं करना है। अब मुझे बताइए बेटा, अगर मैंने अभी क्या बोला था आपको कि परमानेंट प्रोसेस किस में आती है? इनडेफिनेट में आती है परमानेंट प्रोसेस। That means कि हम उस पर आईएनजी यूज़ नहीं करते। अब जैसे ही मैंने यहाँ पे स्मेल्स कर दिया, इसका मतलब क्या है कि जो फूड है, मैंने कहा ये खाना गंदा स्मेल करता है, बैड स्मेल करता है, तो इसका मतलब क्या है कि ये हमेशा ही बैड स्मेल करता है। अब ऐसे थोड़ी होगा कि हर कोई खाना या पर्टिकुलर डिश या पर्टिकुलर खाना हमेशा ही बैड स्मेल करेगा, है ना। क्या पता आपने अगली बार अच्छा बना है वो, ठीक है, उसमें किसी चीज़ की कमी नहीं है तो वो अच्छा भी स्मेल करेगा, ओके। लेकिन जैसे ही आपने इसको स्मेल्स कर दिया बेटा, तो ये तो आपने परमानेंट प्रोसेस बना दी, परमानेंट प्रोसेस बना दी कि हमेशा ही कैसा स्मेल करेगा, बैड स्मेल करेगा। लेकिन कोई पर्टिकुलर फूड, कोई पर्टिकुलर डिश हमेशा ही बैड स्मेल थोड़ी ना कर सकती है, फिर तो उसे कोई बनाएगा ही नहीं। क्लियर सभी को? ठीक है। तो यहाँ पे बेटा हमें क्या करना पड़ेगा, is smelling करना पड़ेगा, ओके। तो स्मेल के साथ आप आईएनजी भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एक बैड स्मेल कर रहा है, दूसरी डिश आएगी क्या पता वो ना करे, या दोबारा आपने बनाई तो वो ना करे, तो कॉन्टीन्यूस प्रोसेस थी लेकिन एक टाइम के बाद स्टॉप हो गई, एक टाइम के बाद स्टॉप हो गई। तो आपने यहाँ पे क्या यूज़ किया, is smelling bad, कि भाई ये पर्टिकुलर डिश जो है वो बैड स्मेल कर रही है, आप हमेशा के लिए उसको बैड डिक्लेयर नहीं कर सकते, ठीक है, ओके। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, अगर मैं आपको बोलूं कि रोज़ स्मेल्स या फिर is smelling sweet. Rose smells या फिर is smelling sweet. अब जो रोज़ है बेटा, फ्लावर है, वो हमेशा ही अच्छा अच्छा स्मेल करता है, अच्छा स्मेल करता है, तो एक परमानेंट प्रोसेस हो गई। तो यहाँ पे आप इस स्मेलिंग थोड़ी ना कर देंगे कि मान लो अभी तो उसकी खुशबू अच्छी आ रही थी और दूसरा फूल लिया तो उसमें से खुशबू कुछ और आने लग जाएगी, ऐसा तो नहीं होगा ना। तो ये कैसे प्रोसेस है, एक परमानेंट प्रोसेस है कि हमेशा ही रोज़ कैसा स्मेल करता है, स्वीट स्मेल करता है, इसलिए हम यहाँ पे is smelling नहीं लगाएंगे। कोई डाउट आ रहा है बेटा तो मुझे मैसेज ड्रॉप आप ज़रूर करना ताकि मैं आपका डाउट क्लियर कर सकूं। क्लियर है सभी को? ठीक है। एक और सेंटेंस लिखिए बेटा। अगर मैं बोलूं कि ही स्मेल्स या फिर is smelling always, और लगा लेना बेटा इसमें, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। He always smells या फिर is smelling his flower. He always smells या फिर is smelling his flower. तो हम क्या कह रहे हैं बेटा, ऑलवेज लगाते ही हमें दिख रहा है कि ये परमानेंट प्रोसेस है, या फिर मैं बोलूँ कि हम क्या कह रहे हैं, उसकी आदत बता रहे हैं। ठीक है, एक सेंटेंस में ही हम बहुत सारी चीज़ों को डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो हम कह रहे हैं कि ही ऑलवेज, अब ऑलवेज ही आ गया तो is smelling तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम एक रूटीन, एक हैबिट, एक उसकी परमानेंट प्रोसेस शो करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे सही क्या होगा, smells. He always smells his flower. वो अपने फ्लावर को हमेशा क्या करता है, स्मेल करता है। समझ में आया सभी को? तो थोड़ा सा अगर हम ये देख लेंगे कि ये प्रोसेस कॉन्टीन्यूस हो सकती है या फिर ये प्रोसेस परमानेंट हो सकती है, ठीक है, तो उस तरीके से हम ये चीज़ें देख सकते हैं। और जो मैं आपको बता रही हूँ कि सेंटेंस में ये रूटीन हो सकता है या हैबिट हो सकती है या क्या चीज़ हो सकती है, ये सारे कॉन्सेप्ट्स मैं आपको पिछले लेक्चर्स में करवा चुकी हूँ। ठीक है, तो वो कॉन्सेप्ट्स तो हमें ध्यान में रखने ही हैं, साथ में जो नए बता रही हूँ ये भी आपको ध्यान में रखने हैं। तो स्मेल बेटा क्लियर हुई सभी को? स्मेल वर्ब क्लियर है? ठीक है, वेरी नाइस। स्क्रीनशॉट लीजिए और नोट कीजिए इसको, then आगे बात करते हैं। चलिए अब नेक्स्ट वर्ब लिखिए बेटा सी। नेक्स्ट वर्ब लिखिए सी। नेक्स्ट वर्ब लिखेंगे हम लोग सी। अब सी का मतलब क्या होता है बेटा? देखना। सी का मतलब क्या होता है?
देखना। अब मुझे ये बताइए, जो सी वर्ड है, या फिर मैं आपसे बोलूं कि अगर मैंने लाइट बंद कर दी तो मुझे ये बताइए कि आपको क्या दिख रहा है? कुछ भी नहीं दिख रहा, ब्लैक दिख रहा है। लेकिन ब्लैक तो दिख तो रहा है ना, ब्लैक कि लाइट बंद हो गई भाई सब कुछ भी नहीं दिख रहा, सब सिर्फ ब्लैक ही ब्लैक नज़र आ रहा है। लेकिन वो भी आपको कैसे पता लगा कि ब्लैक नज़र आ रहा है? आपको दिख तो रहा है ना, दिख तो रहा है ना, तभी तो हमने बताया कि भाई मुझे सब कुछ ब्लैक दिख रहा है, कुछ ऐसे नहीं मैं फाइंड आउट कर पा रही हूँ कि क्या चीज़ कहाँ रखी है, लेकिन आपको ब्लैक तो दिख रहा है ना, ब्लैक तो दिख रहा है ना, हमें समझ में आई चीज़। तो हम ये नहीं बोलेंगे कि मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, तो वो आपको ब्लैक तो दिख ही रहा है लाइट बंद होने के बाद। समझ में आया सभी को? ठीक है। तो सी जो बेटा देखना जो है ये एक नेचुरल प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है? नेचुरल प्रोसेस है। और बेटा आप इसको परमानेंट प्रोसेस भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें गॉड का हाथ होता है, ठीक है, कि जो हमें 5 सेंसेस दी हैं वो गॉड ने ही दी हैं, है ना। तो इसको आप परमानेंट प्रोसेस भी बोल सकते हैं कि भाई कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई मिस हैपनिंग हो गई तो एक अलग सिचुएशन है कि बंदा ब्लाइंड हो गया, ठीक है। लेकिन सी जो देखना जो है वो एक नेचुरल प्रोसेस है, एक परमानेंट प्रोसेस है। और परमानेंट प्रोसेस है तो जब सी देखना का मीनिंग देगा तो क्या आप इसको कॉन्टिन्यूस में लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते। अब ऐसा नहीं होता ना कि हम थोड़ी देर तो देख रहे हैं, उसके बाद हमें दिखना बंद हो जाएगा, फिर हम दोबारा से देखना शुरू कर देंगे, फिर दिखना बंद हो जाएगा, फिर दोबारा से देखना शुरू कर देंगे, फिर दिखना बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं होता ना। तो कैसे प्रोसेस है? परमानेंट प्रोसेस है, नेचुरल प्रोसेस है, क्योंकि गॉड का हाथ होता है इसके अंदर, ठीक है। तो जब ये नेचुरल प्रोसेस है, परमानेंट प्रोसेस है, तो हम इस पर क्या नहीं लगा सकते? आईएनजी फॉर्म यूज़ नहीं कर सकते, आईएनजी फॉर्म यूज़ नहीं कर सकते। समझ में आ रहा है सभी को? क्लियर है? कोई डाउट इसके अंदर? Very nice. अब लेकिन हम जो लुक है या फिर वॉच है, लुक है या फिर वॉच है, इसका मतलब भी तो सेम ही होता है देखना, लेकिन वॉचिंग तो हम लिखते हैं, लुकिंग तो हम लिखते हैं, है ना, लुकिंग तो हम लिखते हैं, वॉचिंग भी हम लिखते हैं, ओके। लेकिन बेटा अगर यहाँ पे मैं बात करूँ कि हम कहते हैं कि वॉच का मतलब ये भी हो सकता है कि नज़र रखना, किसी के ऊपर नज़र रख रहे हैं, ठीक है, नज़र रख रहे हैं, और तो वो एक अलग मैटर हो जाता है, अलग चीज़ हो जाती है, तो आप इनके साथ आईएनजी लगा सकते हैं। लेकिन सी जो है देखना, किसी भी चीज़ को देखना, हम कुछ भी कर रहे हैं, हमें दिख रहा है, तो वो कैसी प्रोसेस है? नेचुरल प्रोसेस है। लेकिन जब हमने लुक बोल दिया या वॉच बोल दिया, जैसे ही मैं बोलूँगी लुक एट मी, तो आप मेरी तरफ देखेंगे एकदम से, ठीक है, तो वो पर्टिकुलर हो गया। पर्टिकुलर हम किसी चीज़ को देख रहे हैं, लुक या वॉच बोल रहे हैं हम, तो हम उसमें आईएनजी लगा लेते हैं, वॉच के साथ लग जाता है, लुक के साथ लग जाता है, लेकिन हम सी के साथ नहीं लगाते हैं, क्योंकि ये नेचुरल प्रोसेस है कि हमें हर चीज़, हर सब कुछ दिख रहा है, है ना। क्लियर है सभी को? कोई डाउट यहाँ तक? ठीक है, नोट डाउन कीजिए, ये इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट चल रहा है बेटा आपका सी का।
ठीक है, तो लिखिए, मैं एक एग्जाम्पल लिख रही हूँ, मुझे बताना कि वो कॉन्टिन्यूस प्रोसेस आएगी या नहीं आएगी। तो जो लुक और वॉच है बेटा, ये हमें एक्शन शो करता है कि कोई काम हो रहा है, कि हाँ भाई मैं उस चीज़ को देख रही हूँ, है ना, कि मैं टीवी देख रही हूँ। ओके, तो एक्शन शो करेगा हमें, एक्शन शो करेगा तो एक्शन को तो हम कॉन्टिन्यूस प्रोसेस में लिख सकते हैं। लेकिन मैं कह रही हूँ कि मुझे ये चीज़ दिख रही है या नहीं दिख रही है, उसमें कोई एक्शन तो शो हो नहीं रहा, सिर्फ मैं देख रही हूँ अपनी आंखों से, एक नेचुरल प्रोसेस है, तो उसमें हम आईएनजी नहीं लगाते हैं। तो मुझे बताइए कि इसमें आप क्या लिखेंगे, I am seeing या फिर I see a girl who is standing there. I am seeing या see a girl who is standing there, जो लड़की वहाँ खड़ी है मुझे वो दिख रही है, दिख रही है। अब रहा है, रहे है, रही है नहीं देखना बेटा आपको, ठीक है, ये नहीं देखना है कि ता ता है, ते है, ती है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट, रहा है, रही है, रहे है तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, आपके सेंटेंसेस गलत होते चले जाएंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों से जो ये बुकिश लैंग्वेज है, ये सब चीज़ें हैं, इनको छोड़ दो, ठीक है, अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करो। तो बेटा एक नेचुरल प्रोसेस है कि भाई जो लड़की खड़ी है वो मुझे दिख रही है, ठीक है, मैं देख सकती हूँ उसको और देख सकती हूँ, तो I am seeing नहीं आएगा, क्या लिखना पड़ेगा हमें, सिर्फ और सिर्फ सी लिखना पड़ेगा। कोई डाउट बेटा यहाँ तक क्लियर है सभी को? ठीक है, नोट डाउन कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, then आगे बात करते हैं। चलिए बेटा, तो सेकंड पॉइंट लिखिए, मैं इसको रब ही कर देती हूँ, then आपको सही से समझ में आएगा। सेकंड पॉइंट लिखिए सी में, सेकंड नोट क्या है आपका, अगर सी का मतलब आपके पास क्या है, ऑब्जर्व करना, ऑब्जर्व करना, किसी चीज़ को हम ऑब्जर्व कर रहे हैं तो उस केस में क्या होगा, ठीक है। अब किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं, ओके, तो एक एक्शन शो हो रहा है हमें, किसी चीज़ को हम ऑब्जर्व कर रहे हैं तो इसके साथ क्या यूज़ कर सकते हैं हम, आईएनजी फॉर्म यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि I am seeing you at my place, I am seeing you at my place, तो सेंटेंस बिल्कुल सही है बेटा। अब ये नहीं करेंगे I see you at my place, I am seeing you at my place का मतलब क्या है बेटा कि मैं जो ये यू है इसको ऑब्जर्व कर रही थी कि भाई मैं, हम कहते नहीं है कि जैसे कोई अच्छा, जैसे हम मान लो किसी ऑफिस की बात कर रहे हैं कि कोई बिजनेस चल रहा है, उसमें हम अपने कलीग्स को देखते हैं, बॉस कह देता है अपने कलीग को कि भाई मैं आपको अपनी जगह पे देख रहा हूँ, That means कि जितनी मेहनत मैंने की है आप उसी तरीके से मेहनत कर रहे हैं और आप बहुत आगे बढ़ रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आप भी एक टाइम पे जाके मेरी ही पोजीशन पे होंगे। तो वो हमें कैसे पता लगा? जब हम उसको ऑब्जर्व कर रहे थे, ठीक है। तो बेटा जब हम कोई चीज़ ऑब्जर्व कर रहे हों तब हम सी के साथ ING form use कर सकते हैं। अब देखो सी का जो है, जो ओरिजिनल मीनिंग था वो था देखना, लेकिन जैसे ही आपने इसके साथ क्या लगाया, ING लगाया, इसका मीनिंग जो है वो चेंज हो गया। तो जब भी आप इस तरीके से बात करेंगे तो इसके साथ ING आ सकता है। जब सी का मीनिंग क्या हो जाएगा, ऑब्जर्व करना हो जाएगा, तो आप सी के साथ क्या यूज़ कर सकते हैं बेटा, ING use कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे सी नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे बात किस चीज़ की हो रही है, ऑब्जर्व करने की बात हो रही है। तो ये चीज़ें आपको सेंटेंस की सेंस जब आप समझेंगे तभी आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, अदरवाइज़ चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। क्लियर है सभी को? वेरी नाइस, नोट डाउन कीजिए। Then अगला पॉइंट बताती हूँ मैं आपको सी का। चलिए नेक्स्ट लिखिए, एक और मीनिंग आपका हो सकता है सी का मिलना। एक और मीनिंग क्या हो सकता है आपके पास, सी का मिलना, ठीक है। कि अगर हम किसी से मिल रहे हैं, किसी से मिलने जा रहे हैं, तो भी हम क्या यूज़ कर सकते हैं, सी यूज़ कर सकते हैं। देखिए कैसे, अगर मैं बोलूँ कि I am seeing my friend, I am seeing my friend next month, I am seeing my friend next month. तो बेटा यहाँ से ये मीनिंग नहीं है कि मैं उसे अपनी आँखों से देखने जा रहा हूँ अगले महीने, कि मैं मेरे फ्रेंड को आँखों से देखने जा रहा हूँ अगले महीने, इसका मीनिंग ये नहीं है बेटा। इसका मीनिंग क्या है कि मैं अगले महीने अपने फ्रेंड से मिलने जा रहा हूँ। जिनको प्रॉब्लम है कि वो अगर उनको याद नहीं रहती चीज़ें, ठीक है, तो वो बेटा हिंदी का जो मीनिंग बता रही हूँ मैं आपको, वो भी साथ में लिख लेना, वो भी साथ में लिख लेना, ताकि आप दोबारा पढ़ो तो आपको समझ में आए कि इसका मीनिंग क्या था, ठीक है। कि आपको ये नहीं तो फिर आपको दोबारा से सारे लेक्चर्स देखने पड़ेंगे। अगर आप अभी इन चीज़ों को लाइटली ले रहे हो, सीरियसली अगर नहीं ले रहे हो, तो आपको दोबारा से सारे लेक्चर्स देखने की ज़रूरत पड़ जाएगी। तो आप लोगों के साथ ऐसा ना हो, इसीलिए अपने नोट्स पहली बार में ही इस तरीके से प्रिपेयर कीजिए कि आपको आगे पढ़ने में दिक्कत ना आए। और आपको लगता है कि दोबारा पढ़ने के बाद भी आपको समझ नहीं आया तो आप दोबारा से लेक्चर को देख सकते हैं, ठीक है, ताकि आपकी चीज़ें जो हैं, आपके कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएं, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे जो मीनिंग निकल के आ रहा है वो क्या निकल के आ रहा है, मिलने से मीनिंग है उसका, ना कि आँखों से देखने का मीनिंग हमारे पास आ रहा है। क्लियर है भाई सभी को? कोई डाउट यहाँ तक नहीं? ठीक है, वेरी नाइस, नोट डाउन कीजिए इसको, then आगे बात करते हैं।
चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट लिखिए। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, इसके बाद प्रेजेंट इंडेफिनेट को हम लोग ख़त्म करते हैं। इसके बाद प्रेजेंट इंडेफिनेट को हम लोग ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। चलिए तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बेटा अगर हम बात करें तो लाइफ से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं, हमारी लाइफ से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी किस में लिखी जाती हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अंदर लिखी जाती हैं। हमारी लाइफ से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी किस में लिखी जाती हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट के अंदर लिखी जाती हैं। कैसे कि अगर मैं बात करूं हमारे रूटीन की, ठीक है, हैबिट की अगर बात करूं, ठीक है, हमारी लाइफ से ही रिलेटेड है ना कि हमारा रूटीन क्या है, हमारी हैबिट क्या है, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ कि हमें कोई सिर्फ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है, क्या प्रोवाइड करनी है, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है, तो भी हम क्या यूज़ कर लेते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस यूज़ कर लेते हैं। समझ में आ रहा है सभी को, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ फैक्ट, कोई भी फैक्ट, फैक्ट का मतलब क्या होता है, सच, जो अपने आप में सच है, एक फैक्ट है, ठीक है। इसी को आप बोल सकते हैं यूनिवर्सल ट्रुथ। तो अगर कोई यूनिवर्सल ट्रुथ है आपके पास तो भी उसमें हम क्या यूज़ करते हैं। अब देखो फैक्ट है या यूनिवर्सल ट्रुथ है तो परमानेंट प्रोसेस है ना। आप किसी भी चीज़ को इस तरीके से देखिए कि वो परमानेंट प्रोसेस है या फिर कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, आपको चीज़ अपने आप समझ में आ जाएगी कि वहाँ पे कॉन्टिन्यूस लगना चाहिए या प्रेजेंट इनडेफिनेट लगना चाहिए, ठीक है। तो इस जो चीज़ फैक्ट है, जो यूनिवर्सल ट्रुथ है, वो तो हमेशा ही ऐसा ही रहेगा ना, उसमें तो चेंज हो ही नहीं सकता। तो उसमें हम परमानेंट प्रोसेस लेके चलते हैं। कैसे, फॉर एग्जांपल देखिए, अगर मैं बोलूँ कि ऑयल is floating या फिर floats on water, is floating या फिर फ्लोट्स ऑन वाटर। अब मुझे ये बताइए, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है ना, एक फैक्ट है ना कि भाई जो ऑयल है वो हमेशा ही पानी पे तैरता है। अब पानी पे तैरता ही है वो, ऐसे थोड़ी है कि मैंने इस ग्लास में पानी ले रखा है, इसमें ले रखा है, इसमें तो ऑयल तैर रहा है और इसमें नहीं तैर रहा, ऐसा नहीं होता ना। तो जहाँ पे भी आप ऑयल और वाटर लेंगे तो ऑयल हमेशा ही तैरेगा पानी के ऊपर। तो हम इसमें क्या यूज़ करेंगे बेटा, फ्लोट्स यूज़ करेंगे, is floating use नहीं करेंगे। ऐसे ही अगर मैं आपको बोलूं कि the sun rises या फिर is rising in the east. अब मुझे बताइए, सूरज हमेशा ही तो पूर्व से निकलेगा ना, ईस्ट से निकलेगा। अब ऐसा तो है नहीं कि कल किसी और डायरेक्शन से निकल जाएगा। तो ये भी एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, एक फैक्ट है। तो आपको क्या लगाना पड़ेगा, राइजेस लगाना पड़ेगा। Is rising आप यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते हैं। समझ में आ रहा है सभी को कि फैक्ट और यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब क्या है। अब is rising मान लो कॉन्टीन्यूस प्रोसेस लगा रहे हैं तो इसका मतलब तो क्या है कि एक टाइम के बाद ये ख़त्म हो जानी चाहिए, लेकिन एक टाइम के बाद तो ये ख़त्म तो होगी नहीं। तो ख़त्म नहीं होगी तो ये कैसी प्रोसेस हो गई, परमानेंट प्रोसेस हो गई। और परमानेंट प्रोसेस है तो हम उसको आईएनजी में नहीं लिख सकते, तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, इनडेफिनेट टेंस ही लगाना पड़ेगा, ठीक है। या फिर आप इस तरीके से भी देख सकते हो कि सिर्फ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है, सिर्फ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जा रही है, है ना। ऐसे ही अगर मैं बोल दूं कि she is going या फिर goes to temple daily, she is going या फिर गोज टू टेम्पल डेली। अब एक तरीके से परमानेंट प्रोसेस है कि हर दिन ही वो ये काम करती है, हर दिन ही वो ये काम करती है, तो एक तरीके से परमानेंट प्रोसेस हो गई। एक तरीके से हम इसमें इंफॉर्मेशन भी दे रहे हैं कि भाई डेली वो ये काम करती है, डेली मंदिर जाती है, इंफॉर्मेशन भी दे रहे हैं। एक तरीके से परमानेंट प्रोसेस भी हो गई क्योंकि वो काम ये डेली ही करती है, हर दिन ही करती है। ओके, तो आप क्या लगाएंगे, is going लगाएंगे या फिर गोज़ लगाएंगे? बिल्कुल गोज़ लगाएंगे हम लोग। क्लियर है? नोट डाउन कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, then आगे बात करते हैं। चलिए रब करूँ इसको, ठीक है। अब देखिए आगे इसी कॉन्सेप्ट में आगे बात करते हैं। ओके, इससे पहले बेटा, आगे बताने से पहले मैं आपको एक सेंटेंस लिख रही हूँ, मुझे ये बताना कि उसमें क्या आना चाहिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि I watch या फिर is watching a movie twice a week. I watch या फिर is watching a movie twice a week. अब पहले तो मुझे ये बताइए, सबको समझ में आ रहा है कि is watching तो यहाँ आ नहीं सकता, क्या आएगा, वॉच आएगा कि मैं हफ्ते में दो बार मूवी देख लेती हूँ, है ना, हफ्ते में दो बार मूवी देख लेती हूँ। अब मुझे ये बताइए कि ये एक रूटीन एक्शन है या फिर रूटीन एक्शन नहीं है।
बिल्कुल बेटा, ये एक रूटीन एक्शन है। अब रूटीन एक्शन का मतलब यही नहीं है कि जैसे आपने एवरी डे बोला, डेली बोला तभी। अगर मैं ऐसे बोल दूं every Sunday, every Saturday, every Monday, every month, every week, every year, ऐसे ही मैंने बोला ट्वाइस अ वीक, मतलब हफ्ते में मैं ये काम दो बार तो करती ही करती हूँ, है ना, हफ्ते में दो बार तो ये काम करती ही करती हूँ, तो एक रूटीन हो गया ना कि हम ये काम कर रहे हैं, ठीक है। तो बेटा ये जो रूटीन है, सिर्फ आप ये ना लेके चलें कि रूटीन सिर्फ एवरी डे, डेली ये वर्ड मिल गए तभी होगा, ठीक है। लेकिन इनके साथ अगर कोई और वर्ड्स आ गए, जैसे मैंने आपको अभी एग्जांपल दिया, तो बेटा वो भी रूटीन में ही काउंट होंगे। तो ये भी एक टाइप का रूटीन एक्शन ही है, और रूटीन एक्शन है तो हम उसको कॉन्टीन्यूस में तो लिखेंगे नहीं, कॉन्टीन्यूस में नहीं लिखेंगे तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट लिखना पड़ेगा। कोई डाउट यहाँ तक नहीं, सबको क्लियर है? ठीक है, ओके। नेक्स्ट लिखिए, नेक्स्ट लिखिए फ्यूचर शेड्यूल। अगर आप बात करते हैं फ्यूचर शेड्यूल की या फिर न्यूज़पेपर हेडलाइंस की, न्यूज़पेपर हेडलाइंस की, ठीक है, तो ये भी बेटा आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही लिखा जाता है। कोई फ्यूचर शेड्यूल बताना है या न्यूज़पेपर हेडलाइंस बतानी है तो वो भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही बताई जाती हैं, ठीक है। कैसे? फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि the PM visits USA next month, the PM visits USA next month. अब एक तरह से हेडलाइन भी है, है ना, और हेडलाइन में आपको ध्यान रखना है बेटा, जितना ज़्यादा हो सके हम आर्टिकल्स को जो है वो इग्नोर करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हेडलाइन हम चाहते हैं कि इन्फॉर्मेशन तो पूरी पहुंच जाए, इन्फॉर्मेशन तो हमारे सामने वाले तक पूरी पहुंच जाए, लेकिन हम वर्ड्स उसमें कम से कम यूज़ करें। तो बेटा जब भी हेडलाइन होती है तो हेडलाइन में हम ज़्यादातर आर्टिकल्स को इग्नोर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो कभी भी आप न्यूज़पेपर की हेडलाइंस पढ़ेंगे तो उसमें आपको ए एन the article बहुत ही, बहुत ही कम देखने को मिलेगा, ना के बराबर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं हमने फ्यूचर शेड्यूल बता दिया, फ्यूचर शेड्यूल हमने किससे बता दिया, प्रेजेंट इंडेफिनिट से बता दिया। इसमें आप will shall का प्रयोग करेंगे, अगर आप फ्यूचर टेंस से लिखना चाहेंगे इस सेंटेंस को तो भी वो करेक्ट होगा आपका, ठीक है। कॉन्टीन्यूस से भी लिखना चाहेंगे, उसमें हमें, मैं आपको पढ़ाऊंगी आगे, then ही बात करेंगे, अभी लंबी चीज़ हो जाएगी वो, फिर तभी बताऊंगी आपको। अभी सिर्फ ध्यान रखिए कि आप फ्यूचर शेड्यूल को प्रेजेंट इंडेफिनिट से भी बता सकते हैं, ठीक है। और इसी को भाई ये हमारे न्यूज़पेपर की हेडलाइन भी हो सकती है, है ना, कि पीएम नेक्स्ट मंथ भाई यूएसए विजिट करेंगे। क्लियर है सभी को? Okay, very nice. चलिए नेक्स्ट लिखिए, अगर मैं बोलूँ लाइव कमेंट्री, लाइव कमेंट्री, लाइव कमेंट्री, किसी भी चीज़ की अगर लाइव कमेंट्री हो रही है, ठीक है, तो उसमें भी प्रेजेंट इंडेफिनिट ही यूज़ किया जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ कि MS Dhoni hits the ball and it goes to the boundary line. अब मैंने हिट्स और गोज़ कैसा टेंस यूज़ किया, प्रेजेंट इंडेफिनिट। अब आप कहोगे कि ये तो ऐसा हो रहा है कि भाई जब हम बोल रहे हैं तभी तो वो काम हो रहा है ना। जब हम बोल रहे हैं, जब हम कमेंट्री कर रहे हैं, अगर लाइव कमेंट्री है तो वो तो जब बोल रहे हैं तभी वो काम हो रहा है। बिल्कुल वो काम तभी हो रहा है बेटा, लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि अगर मैं बोल रही हूँ कि MS Dhoni shot मार रहा है, जितनी देर में आप बोलोगे इतनी देर में तो वो शॉट मार चुका होगा। फिर हम कह रहे हैं कि देखो देखो बॉल जो है बाउंड्री लाइन पे जा रही है, जब तक आप ये बात बोलोगे तब तक वो बाउंड्री लाइन पे जा चुकी होगी, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करने के लिए लाइव कमेंट्री भी किस में बोली जाती है, लाइव कमेंट्री भी प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस में बोली जाती है। तो अगर मैं बोलूँ कि MS Dhoni hits the ball and it goes to the boundary line. तो बेटा लाइव कमेंट्री में ही भी कौन सा टेंस यूज़ होता है आपका, प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस यूज़ होता है। क्लियर हुआ सभी को? ठीक है, नोट डाउन कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, then आगे बात करते हैं। क्लियर है सभी को? ग्रेट। चलिए तो बेटा इसके साथ अगर आपको अपने लाइक डिसलाइक बताने हैं तो भी आप प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिख सकते हैं कि मुझे ये चीज़ पसंद है, मैं ये चीज़ पसंद करता हूँ, ये चीज़ पसंद नहीं करता हूँ। तो वो भी आपकी एक तरह से मतलब आप एक तरह से रूटीन या आपकी हैबिट ही हो जाती है कि भाई मुझे ये चीज़ पसंद है या फिर मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ I don't like smoke, ठीक है, I like smoking, तो वो चीज़ें वही हो जाती हैं। तो जो कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको बताए हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में, that is more than sufficient. मैंने आपको बहुत डिटेल में चीज़ें कराई हैं, फिर भी आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप मेरे Facebook page English by Milan Singh पे मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। इसके साथ आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट जो है वो टेंस जो है वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो अगर जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें वीडियोस अपलोड होने की, ठीक है। और बेटा अगर आपको पसंद आ रही हैं लेक्चर्स तो लाइक ज़रूर करें, ठीक है। डिसलाइक भी कर सकते हैं आप लोग, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आता कि जो डिसलाइक करते हैं वो चैनल पे आते ही क्यों हैं, ठीक है। जो डिसलाइक करते हैं वो चैनल पे आते ही क्यों हैं, क्या पता वो स्पेशली डिसलाइक करने के लिए ही चैनल पे आते हों, ठीक है। तो आप लाइक भी कर सकते हैं, डिसलाइक भी कर सकते हैं, जैसा आपका मन करे आप वह वो कर सकते हैं। क्लियर है सभी को? Okay, very nice. तो कल हम नेक्स्ट टेंस शुरू करेंगे, ये पढ़ लेना बहुत अच्छे से, पूरा रिवाइज कर लेना आज तक का, then हम आगे बात करेंगे। क्लियर है बेटा? ठीक है। आप मुझे TELEGRAM CHANNEL पे भी फॉलो कर सकते हैं, TELEGRAM CHANNEL का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलता है नीचे, ठीक है। वहाँ पे भी आपको अपडेट्स मिलती रहती हैं हर चीज़ की, जो भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ या कोई क्वेश्चन पूछती हूँ तो वो आपको वहाँ भी मिलता रहता है। तो आप TELEGRAM CHANNEL को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you class.